आईए जानते हैं इस साल के बजट में दलितों, अधिवासी और पिछलों के लिए मोधी सरकार ने कितनी राशिया बंटित की हैं मोधी सरकार ने अपने आखरी बजट में कई लोग लुभवन गोश्णाई की चुनावी साल में मददाताओं को लुभाने की कोशिश की लेकिन इस अंतरिम बजट में दलितों, अधिवासी और पिछलों की उपेक्षक की गई है सरकार ने दलितों, अधिवासी और पिछलों की भलाई के लिए मिलने वाला बजट बढ़ाने की बज़ाए घटा दिया है कथित विकास के दावे करने वाली सरकार ने दलितों, अधिवासी और पिछलों को नजर अंदाज किया है मोधी सरकार ने साल 2019-2020 के लिए जो अंतरीम बजट पेश किया है उसमें अनुसुचित जाती के विकास के लिए चलने वाली योजनाओं के लिए सिर्फ 5,395 करोड रुपया वन्टित किये हैं जबकि पिछले साल ये संशोधित बजट 7,609 करोड रुपया था यानि साल दलितों के बजट में 2,214 करोड रुपय की कटोती की गई है साल 2011 की जणगन्ना के मुताबिक देश में अनुसुचित जाती के लोगों की संख्या 16,66,35,700 है अगर इस 595 करोड को 16,66,35,700 में बाटा जाए तो एक व्यक्तिक के हिस्से 0.0003238 पैसे आएंगे यानि देश की 16.2 फीस्दी अबादी के हिस्से में 54 अठनी तो दूर एक पैसा तक नहीं आएगा वहीं अंतरिम बजट में अनुसुचित जनजाती की भलाई के लिए पिछले साल के मुकाबले सिर्फ 4 करोड रुपे ज्यादा दिये गए हैं साल 2019-20 में अनुसुचित जनजाती की भलाई के लिए सिर्फ 3,810 करोड रुपे का बजट दिया गया है 2011 की जनगनना के मुताबिक देश में अनुसूचित जनजाती के लोगों की संख्या 8,43,26,240 है अगर इस 3810 करोड रुपया को 8,43,26,240 लोगों में बाठतियां जाए तो एक व्यक्ति के हिस्से 0,000,4518 पैसे आएंगे यानि देश की 8% से ज़्यादा अबादी के हिस्से एक पैसा भी नहीं आएगा मोदी सरकार के आखरी बजट में अल्प संखिकों के हग को भी मारा गया है माइनोरिटी की भलाई के लिए भी महज 1551 करोड रुपय का परावधान किया गया है साथ ही अन्य वंचित सम्हों के विकास के लिए भी मोदी सरकार की जेब से पैसे नहीं निकले वंचित सम्हों की भलाई के लिए सिर्फ 1227 करोड रुपय वन्तित किये गए हैं जबकि पिछले साल इसका अनुमानित बजट 2287 करोड रुपय था यानि सीधे सीधे 1060 करोड रुपय की कटोती कर डाली पुझी पतियों का लाखो करोड रुपय करज्या माफ करने वाली मोदी सरकार से जनता की भलाई के लिए एक पैसा भी खर्च नहीं होता अब देख रहे हैं दशुद्र रोजन समाज से जोगी तमाम खबरों को जानने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और बैल आइकन को प्रेस करने ना भूले ताकि हमारे नए वीडियो की जानकारी आप तक सबसे पहले पहुँच सके